एक बड़ी पुरानी कहावत है, कहते हैं दुर्जन नियरे न राखिए आंगन कुटी छवाए, जब मौका मिले उस दुर्जन को उस आंगन में आग लगाए। ऐसा ही कुछ इस वक्त शायद हूती विद्रोही कर रहे हैं सऊदी अरब के साथ। पूरा का पूरा सऊदी अरब इस वक्त हाई अलर्ट में है। स्क्रीन में आप आर्टिकल देख सकते हैं। गए थे सऊदी के रक्षा मंत्री बात करने के लिए हमास इजराइल के युद्ध का, लेकिन अमेरिका से क्या बात होने लगी, जानेंगे यहाँ क्या चल रहा है। तो वहीं दूसरी तरफ सऊदी अरब की जीडीपी एक अलग ही लेवल पर पहुंची है। आखिर किस कारण से निगेटिव में गई और इन सब के बीच में सऊदी अरब और भारत ने कमाल करना शुरू किया है। जानेंगे जियोपॉलिटिक्स में क्या कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। इजराइल और हमास का युद्ध चल रहा है और इस युद्ध में मुस्लिम दुनिया किसकी तरफ देख रही है, तो आपको बता दें सऊदी अरब की तरफ देख रही है। अभी सऊदी और UAE अगर कह देना कि हम यहाँ पर टूट पड़ रहे हैं तो समझ लीजिए कि ये सारा बवाल बहुत बड़ा रूप ले लेगा। लेकिन सऊदी और UAE दोनों ही बैलेंस बनाकर समझदारी के साथ चल रहे हैं। सऊदी अरब के डिफेंस मिनिस्टर पहुंचे हुए हैं अमेरिका। स्क्रीन पर आप आर्टिकल देख सकते हैं। और यहाँ पर उन्होंने कहा कि हमने अपने पार्टनरशिप के बारे में भी बातचीत की और हमने गाजा और यमन के बारे में बात की। अब सवाल उठता है कि मामला तो इस वक्त गाजा का चल रहा था, यमन में तो सब शांति शांति हो रहा था। इसलिए शांति शांति हो रहा था क्योंकि ईरान और सऊदी अरब की दोस्ती करा दी थी हाल में चाइना ने। हम सभी ने ये देखा था। हूती विद्रोहियों की तरफ से सऊदी अरब तो निश्चिंत हो गया था, फिर उसे क्या प्रॉब्लम हो गई, तो आपको बता दें एक बड़ा वाला गेम हुआ है और इस गेम में सऊदी अरब का भी नाम आ रहा है। हूती विद्रोही क्या करते हैं, अक्सर जो सऊदी अरब का पेट्रोलियम के संस्थान है, रिफाइनरी है, प्रोडक्शन हाउस है, उसी को निशाना बनाते थे और उसी को तबाह करते थे ताकि सऊदी अरब को ज़्यादा से ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा सके। और इसी की सुरक्षा के लिए अमेरिका सऊदी अरब को सुरक्षा दे रहा था। पर जब चाइना की एंट्री होने लगी तो धीरे धीरे सऊदी अरब ने भी अमेरिका से दूरी दिखाना शुरू किया। पर अभी सीन क्या हो गया है, ये हूती विद्रोही धीरे धीरे सऊदी अरब के खिलाफ जा रहे हैं और जो समझौता हुआ था वो समझौता टूटता हुआ नजर आ रहा है। हूती विद्रोही हैं कौन? ईरान समर्थित कथित तौर पर एक ग्रुप है। इस ग्रुप को ट्रंप ने बैन कर दिया था। 2021 में इसे बैन किया गया था ट्रंप के द्वारा। और उस समय जो माइक पोम्पियो विदेश मंत्री थे उन्होंने बोला था कि अदेन एयरपोर्ट पर जिस तरीके से हमला किया गया है हूती विद्रोहियों द्वारा, हम इसे एक आतंकवादी घटना ही मानते हैं। पर बाद में क्या हुआ, जब एंथनी ब्लिंकन आए, स्क्रीन पर आप कटिंग देख सकते हैं, तब इन्होंने कहा कि नहीं जी, हम इसको हटा रहे हैं, ये इस लिस्ट में नहीं रहेंगे। अभी भी माना जाता है कि मिडिल ईस्ट में ये काम करके अमेरिका ने सबसे बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर दी। पर ये हूती विद्रोही अब सऊदी अरब पर क्यों नाराज हुए हैं? सऊदी की मिलिट्री इस वक्त हाई अलर्ट पर है क्योंकि यमन में यहाँ सऊदी की मिलिट्री और हूती विद्रोहियों के बीच में एक झगड़ा हुआ है और इस लड़ाई में 4 सऊदी अरब के सैनिक मारे गए हैं, जिसके बाद से ये हलचल मच गई है। अब अचानक से शांति अशांति में क्यों बदल रही है, तो आपको बता दें यहीं पास में ही अमेरिका ने भी अपने युद्धपोत को भेजा है ताकि ईरान के हूती विद्रोहियों को काउंटर किया जा सके। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, यमन के हूती विद्रोहियों ने क्या कहा है कि हम इजराइल हमास युद्ध में जुड़ने जा रहे हैं। अमेरिका को खबर थी कि ऐसा कुछ हो सकता है और ऐसे में अमेरिका ने क्या किया, अमेरिका ने अपने एक युद्धपोत को भेज दिया। अब इस युद्धपोत ने 4 मिसाइलें और कई ड्रोन को मार गिराया। वो ऐसी मिसाइलें थी जो मिसाइलें जा रही थी इजराइल की तरफ। अब यहाँ पर 5वीं मिसाइल भी इजराइल की तरफ हूती विद्रोहियों ने छोड़ा और जिसे मार गिराया सऊदी अरब ने। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है जैसे सऊदी अरब के साथ जो ईरान का शांति समझौता हो रहा था उसे हूती विद्रोही मानने को तैयार नहीं दिख रहे हैं। और यही वजह है कि इस कलेश के बाद सऊदी अरब की मिलिट्री हाई अलर्ट पर चली गई है। न सिर्फ सऊदी अरब बल्कि UAE भी हाई अलर्ट पर चला गया है। स्क्रीन पर इस कटिंग को आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर पूरा सीन बदलता हुआ नजर आ रहा है। अभी सऊदी और UAE की सुरक्षा की जिम्मेदारी सीधे सीधे आ गई है अमेरिका के ऊपर। वैसे सऊदी अरब के लिए इस समय थोड़े मुश्किल भरे हालात हो रहे हैं। हालात इसलिए भी मुश्किल भरे हो रहे हैं क्योंकि सऊदी अरब के Q3 का रिजल्ट आया है। इन 4 महीनों के रिजल्ट में जो इनकी जीडीपी है वो माइनस में चली गई है। 4.5% ये सिकुड़ गई है। अब जैसे ही ये रिजल्ट आया है ये इनके लिए परेशानी का कारण बन गया है। वैसे आपको बता दें ये परेशानी सऊदी अरब ने खुद ही बुलाई है। इसलिए बुलाई है क्योंकि इसने रूस के साथ मिलकर तय किया कि हम प्रोडक्शन को कम करेंगे और जब प्रोडक्शन कम होगा तो प्राइस हाई होगा, लेकिन कई देशों ने खरीदना ही कम कर दिया, जिसका रिजल्ट ये देखने को मिल रहा है। अब जीडीपी जहां श्रिंक कर रहा है, ये अलग अलग सेक्टर में भी पैसे लगा रहे हैं। बाकी आप देखेंगे रियल एस्टेट सेक्टर हो या अलग कुछ हो, इसमें भी ये पैसे लगा रहे हैं ताकि तेल पर निर्भरता को कम किया जा सके। और अभी के लिए सऊदी की समस्या उसकी जीडीपी भी बन गई है। जहां एक तरफ ये सारा खेल चल रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत और सऊदी अरब इन सब हालातों के बीच भी अपने आप को जोड़कर आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं।
स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, भारत ने रूस से तेल खरीदना 4% कम कर दिया, लेकिन सऊदी अरब से तेल खरीदना अक्टूबर महीने में बढ़ा दिया। कारण क्या है? तो कई सारी चीजें होती हैं जो रणनीतिक कारण भी होती हैं, बिना रणनीतिक कारण के कुछ भी नहीं होता है। तो स्क्रीन पर आप एक आर्टिकल देख रहे हैं, सऊदी अरब और भारत कई सारे प्रोजेक्ट एक साथ कर रहे हैं। हमने पहले भी आपको बताया है, पर ये जो खजाना हाथ लगा है ना, ये समझ लीजिए कि व्यापार और तेल दोनों के तरीके को ही बदल देगा। सऊदी अरब का कई पोर्टों में से एक पोर्ट है दमन का पोर्ट, और दमन का पोर्ट बहुत ही ज़्यादा खास है। क्यों खास है? क्योंकि इस पोर्ट को इस तरीके से बनाया गया है कि यहाँ आराम से मिलियन मिलियन बैरल के तेल हैंडल किए जा सकते हैं। हर पोर्ट इस लायक नहीं होता है जहां पर एक बार में बहुत तरह के जहाज़ों को हैंडल किया जा सके, बहुत तरह के कंटेनर्स को हैंडल किया जा सके। पर सऊदी का दमन पोर्ट एक ऐसा पोर्ट है जो सारी सर्विसेज रखता है। भारत काफ़ी समय से चाहता था कि दमन पोर्ट और भारत के पोर्ट में कनेक्शन बनना शुरू हो जाए, कॉरिडोर बनना शुरू हो जाए, जो शिपिंग कॉरिडोर हो, ताकि खाड़ी के देशों में आराम से भारत अपने माल को पहुंचा सके। अब स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, दमन पोर्ट भारत के India Saudi Iraq service route से जुड़ने जा रहा है, जिसका नाम है बंगाल टाइगर लाइन। और इसके जुड़ने का मतलब है भारत का नाव सेवा, मुंद्रा, मंगलोर, ये पोर्ट बड़े आराम से जुड़ जाएंगे और यहाँ पर पूरी गतिविधियाँ व्यापार की, सिर्फ तेल की ही नहीं, पूरे व्यापार को बहुत आसानी से हैंडल किया जा सकेगा। खैर, ये जो चीज़ें बन रही हैं ये आने वाले समय में आईमेक के लिए भी भारत की बहुत बड़ी मदद करने वाली हैं। वैसे इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।